Good morning students. Hello, how are you? I hope all are fine and safe. Students, आज मैं लेके आई हूँ कक्षा चार कक्षा चार का पाठ एक, कविता मन के भोले बादल। बच्चों, कभी आपने देखा बादलों को? बादलों में अगर देखें तो बादलों में कैसे दिखाई देता है? बादलों में अलग अलग चीज दिखाई देते हैं बादल। कोई काले रंग के होते हैं, कोई सफ़ेद रंग के होते हैं, कोई नीले, कोई हल्के नीले, ऐसे आसमानी रंग के दिखाई देते हैं। और बादलों में अगर ध्यान से देखो तो ऐसा लगता है बादल दौड़ रहे हों, चल रहे हों, या फिर बादलों के अंदर से कोई हमें देख रहा है, कोई चल रहा है। जैसे अगर आप एनिमल्स के बारे में देखो तो एनिमल्स दिखाई देते हैं, कभी बर्ड्स दिखाई देती हैं, ऐसे दिखाई देते हैं बर्ड्स की तरह। बादल की जो शेप होती है वो डिफरेंट डिफरेंट दिखती है हमें, दिखती है ना? अगर नहीं देखा तो कभी ध्यान से देखना, आपको दिखाई देगा। कई बार तो ऐसा होता है, ऐसे लगता है हमें भगवान हमें बादलों से, आसमान से देख रहा है। तो बच्चों, जो कवि है उसने कल्पना की है मन के भोले बादल। बादलों को क्या कह रखा है कि बादल जो हैं वो मन के भोले भाले हैं। तो मन के भोले बादल, कवि ने बादलों को इंसान बना दिया। जैसे बच्चे होते हैं ना, शरारत करते हैं, इसी तरह कवि ने बादलों को बच्चों से, बच्चों की शरारतों से कंपेयर किया है। कंपेयर करके एक कविता बनाई कि जिस तरह से बच्चे शरारती होते हैं उसी तरह से बादल भी शरारत करने वाले हैं, हमारी तरह ही शरारत करने वाले हैं। कवि को बादल ऐसा लगता है जैसे बादलों बादलों के बारे में कल्पना ऐसे की है डिफरेंट डिफरेंट तरह से। चलो हम कविता पढ़ते हैं तो हमें बहुत मज़ा आने वाला है। Now let's start the chapter first, मन के भोले बादल। झब्बर झब्बर बालों वाले, ओहो, झब्बर झब्बर बालों वाले, गुब्बारे से गालों वाले, लगे दौड़ने आसमान में झूम झूम कर काले बादल। अब कवि क्या कहता है? कवि कह रहा है कि जो कवि बादलों को देखकर ऐसा लगता है कवि को जैसे बादलों के बाल करली होते हैं, बच्चों के बाल करली होते हैं ना, ऐसे बादलों के बाल भी करली हैं। और उसके जो गाल हैं वो कैसे हैं? गुब्बारे से फूले फूले गाल हैं गुब्बारों की तरह। और बच्चे, जैसे बच्चे एक जगह नहीं रहते, एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते हैं, उसी तरह जो बादल है आसमान में घूम रहे हैं, घूम घूम झूम झूम कर काले बादल आसमान में दौड़ भी लगा रहे हैं और घूम भी रहे हैं, दौड़ते हैं और झूम झूम कर अपनी मस्ती में इधर से उधर घूम रहे हैं। और कुछ जोकर से तोंद फुलाए, कुछ हाथी से सूंड उठाए। और कुछ तो बादल ऐसे हैं, कुछ तो बादल ऐसे हैं जो जोकर की तरह मोटी सी तोंद फुलाए हुए हैं, और कोई बादल हाथी की सूंड की तरह हैं।
कुछ ऊँटों से कुब्बड़ वाले, कुछ परियों से पंख लगाए। कुछ तो कुछ तो ऐसे लग रहे हैं बादल जैसे उनके ऊँट की तरह कुब्बड़ निकला हुआ हो, और कुछ परियों से पंख फैलाए हुए कि कुछ बादल आपस में ऐसे दिखाई देते हैं, आपस में टकराते रह रहे शेरों, रह रहे शेरों से मतवाले बादल। तो कवि को ऐसा लगता है कि जोकर जोकर की तरह तोंद फुलाए हैं और कोई बादल हाथी की तरह सूंड की तरह है, हाथी की तरह सूंड जो होती है वो उठाए हुए हैं और कुछ ऊँटों से कुब्बड़ वाले दिखाई देते हैं। कभी भी ऐसा, कवि को भी ऐसा लगता है कुछ परियों जैसे सुंदर सुंदर पंख लगाए होती है ना परियाँ, ऐसे दिखाई देते हैं बादल। और आस, आपस में टकराते रह रहे शेरों से मत वाले बादल। कुछ बादल आपस में टकरा रहे हैं। जब बादल आपस में टकराते हैं तो क्या करते हैं? ज़ोर ज़ोर से आवाज़ करते हैं, दहाड़ते हैं और गर्जन आती है ना बादलों की और बिजली भी चमकने लग जाती है। जब ये आपस में टकराते हैं तो क्या होता है? बिजली चमकने लग जाती है और कोई भी बादल अपने आप को कम नहीं समझता। शेरों जैसे मतवाले, जैसे कुछ तो ऐसे लगते हैं शेरों जैसे मतवाले बादल कि कोई भी अपने आप को कम नहीं समझता, शेर की तरह दहाड़ते हैं। गर्जन आती है ना, शेर जैसे मतवाले। और हमारे बादलों का भी क्या है, मस्ती में झूम रहे हैं, किसी का डर नहीं है। जैसे शेर को किसी का डर नहीं होता ना, इसी तरह हमारे जो बादल हैं उनको भी किसी चीज़ का डर नहीं है। वो कैसे झूम रहे हैं? शेरों की तरह अपने धुन में झूम रहे हैं। जैसे शेर शिकार करने के लिए उसे कोई रोक टोक नहीं होती, इधर घूमता रहता है, इसी तरह से बादल भी आसमान में इधर उधर घूम रहे हैं। कुछ तो लगते हैं तूफानी, कुछ तो लगते हैं तूफानी, कुछ रह रह करते शैतानी, कुछ अपने थैलों से चुपके झरझर झरझर बरसे पानी। कुछ बादल तो तूफान लेकर आते हैं। जैसे तूफान आता है तो क्या होता है, धूल मिट्टी उड़ने लग जाती है, कंकर बारीक बारीक उड़ने लग जाते हैं और क्या होता है, आंधी आनी शुरू हो जाती है। कहते कुछ तो लगते हैं तूफानी, कुछ रह रह करते शैतानी, और कुछ शैतानी करते हैं, जैसे जोर जोर सी हवाएं चलनी, जोर जोर सी हवाएं करते हैं, एकदम भागते हुए जाते हैं, जोर सी हवा हवाओं के साथ आते हैं। और कुछ बादल क्या करते हैं, अपने थैलों में चुपके झरझर भर झरझर झरझर बरसे पानी। और कुछ अपने थैलों में क्या करते हैं, ऐसा लगता है कि पानी छुपा कर लाए हैं, जिससे जिसमें उन्होंने पानी छुपाया हुआ है। नहीं किसी की सुनते कुछ भी, ढोलक ढोल बजाते बादल। नहीं किसी की सुनते कुछ भी, कि वो किसी की बादल जो हैं, बादल तो अपनी मनमानी करते ही हैं, किसी की बात नहीं सुनते। ढोलक ढोलक यानी कि शोर कर रहे हैं, ढोलक ढोलक यहाँ पे ढोलक को बता रखा है कि जो बादल हैं वो शोर कर रहे हैं, बारिश में जब टकराते हैं तो उनकी गर्जन होती है ना तो इसी तरह वो क्या कर रहे हैं, शैतानी कर रहे हैं, बादलों की गर्जन हो रही है। रह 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 कर छत पर आ जाते, फिर चुपके ऊपर उड़ जाते। कभी कभी जिद्दी बनकर, कभी कभी जिद्दी बनकर के बाढ़ नदी नालों में लाते। ऐसा लगता है बार बार रह रह कर हमारी छत पर आ रहे हैं और हमारे ऊपर पानी बरसा रहे हैं। कभी जिद्दी हो जाते हैं, कभी जिद्दी हो जाते हैं, इतना पानी बरसाते हैं कि नदी नाले क्या होते हैं, जिद्दी बनकर बाढ़ नदी नालों में लाते। कितने जिद्दी हो जाते हैं, जो बाढ़ होती है नालों में नालों में पानी आ जाता है, नदी में बाढ़ आ जाती है, घरों में पानी घुस जाता है। गाँव और शहरों में क्या होता है, पानी भर जाता है। नदी का जो पानी है वो घरों में घुसने लग जाता है, क्योंकि बारिश ज़्यादा होती है तो नदियाँ उफान पे आ जाती हैं, जिससे कि पानी क्या हो जाता है, नालों में, नदियों में नालों में आ जाता है। नालों से फिर कहाँ आ जाता है, घरों में घुस जाता है, गाँव में बढ़ जाता है। फिर भी लगते बहुत भले हैं मन के भोले भाले बादल। चाहे वो जितने भी शरारत कर लें, जितने भी नुकसान कर लें, लेकिन फिर भी जो बादल हैं वो मन के बहुत भोले वाले हैं। इस कविता में कवि कवि ने ये बता रखा है कि जो मन के भोले बादल हैं वो फिर भी हमें भोले लगते हैं, चाहे वो कुछ भी करें। जो इसके कवि हैं कविता के, वो हैं कल्पनाथ सिंह। तो बच्चों, आई होप कि आपको कविता अच्छी लगी होगी, क्योंकि बादलों से तो सबको प्यार होता है और बारिश का मज़ा तो सभी लेते हैं लेते हैं ना। और अब मैं आपको कराऊंगी इसी कविता के शब्दार्थ। तो नाउ लेट्स स्टार्ट द शब्दार्थ ऑफ चैप्टर फर्स्ट। झब्बर, झब्बर यानी कि टेढ़े मेढ़े उलझे हुए घुंघराले बाल। मतवाले, मस्त रहने वाले। तोंदा मतलब कि मोटा पेट। सूंड, हाथी की नाक। कुब्बड़, ऊंट की उठी हुई पीठ। तूफानी, तूफान से भरा हुआ। शैतानी, शरारत करना। जिद्दी, जिद करना यानी कि हटी। आई होप स्टूडेंट्स आपको कविता अच्छी लगी होगी। तो आपको क्या करना है, मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अगर चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। ओके, अगर अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना। Take care, bye bye.